Welcome back to my YouTube channel World Literature आज ये topic हम लोग डिसकस करने वाले हैं वो है trends in 20th and 21st century fiction हमने history of English literature को बहुत detail से पढ़ा हुआ है क्योंकि जब हम लोग English literature को as a subject choose करते हैं तो तभी से हम लोग English literature की history को पढ़ना start कर देते हैं कि इसका origin कैसे हुआ, English literature developed कैसे हुआ Anglo-Saxon period को पढ़ते हैं, Anglo-Norman period को हम लोग पढ़ते हैं Middle Ages को पढ़ते हैं, Restoration period को हम लोग पढ़ते हैं Victorian age को पढ़ते हैं, Elizabethan age को पढ़ते हैं Shakespearean age को पढ़ते हैं, अगर हम लोग Jacobian age को पढ़ते हैं उसके बाद हम लोग Modernism, Post-Modernism हमने बहुत सारी ages को पढ़ा है और उन सारी ages में literature जो है वो continuously develop हुआ है means कि अगर कहीं traditional चीज़ों को follow किया जाता था फिर जैसे जैसे time गुजरता गया writers नहीं चीज़ों के साथ engage होना start किया और जैसे ही engage हुए उन्होंने नहीं observations की writers ने नए topics को discuss किया और उन topics को discuss करके हमारे सामने रखा कि society किस तरह से change हो रही है society में क्या development आ रही है अब 20th century में क्या हो रहा था अब हम पहले वो discuss कर लेते हैं 20th और 21st century में बहुत ज़्यादा significant changes आ थे society में changes आ रहे थे culture के हवाले से social norms नहीं वो change हो रही थी political अगर हम लोग वहाँ उस time का scenario देखें तो वो भी totally change हो रहा था अगर politics history के अंदर हो different थी तो अब जैसे जैसे modernism और साथी साथ post-modernism आ रहा था यहाँ पर हमारी 21st century आ रही थी political narrative भी जो है न वो change होना start हो गए थे जो tactics थे politicians के वो भी change हो रहे थे इन सब चीजों को जो हमारी society के सबसे ज़ादा जो humble लोग होते हैं वो writers होते हैं वो इन सब चीजों को जब observe करते हैं तो then ही वो एक masterpiece हमारे सामने रखते हैं अब 20th century में क्या literature में development हो रही थी fiction में क्या development हो रही थी हम सबसे पहले उसको discuss करते हैं 20th century के अंदर सबसे पहले तब modernism का time period आ जाता है जो के early 20th century का था इसके अंदर बहुत सारे writers आई जिसमें Virginia Woolf हैं James Joyce हैं and T.S. Elliot अब ये जब लोग आए थे modernism में तो इन्होंने जो traditional चीजें थी उन सब को unfollow किया जो traditional ways थे storytelling के जो traditional ways थे play लिखने के novel लिखने के story लिखने के उन सब चीजों को इन्होंने reject करके modernism की तरफ आए और इन्होंने stream of consciousness को introduce करवाया अपने novels में अपने stories में अपने literature में इन्होंने inner thoughts पे focus दिया कि एक जो person है एक individual है एक human being है उसके mind में क्या चल रहा हता है इन्होंने उसको लिखना start किया उसके बाद इन्होंने जो कोई भी एक social man है या एक human being है normal उसका खुद का experience क्या है वो world को कैसे रेखता है उसकी ideology क्या है इन्होंने उसको observe किया और इन्होंने उसको लिखना start किया rather than इन्होंने religion को discuss किया या फिर जो traditional हमारे themes होते थे उसी इसको discuss करने के बजाए इन्होंने present time पे focus किया कि अब जो है वो world develop हो रही है जैसे जैसे चीजें evolved हो रही है हम भी खुद को ज़रा updated रखें और खुद को जो है वो evolve करें writers ने वही किया modernism के पाद हमारे पास time आता है post-colonial literature का post-colonial literature एक ऐसा important topic है literature के आंदर जो हमें हमारे सामने world का वो view सामने रखता है जो हमें नहीं पता है अगर हम लोग colonial history रखते हैं तो हमें books से पता चलता है हमें उसके impacts अपनी society में नजर आते हैं कहीं ना कहीं बड़ जो हमें writer बताता है कि उस time पर क्या हुआ था हमें वो books के थूपर पता चलता है colonial time period जो whites ने blacks के उपर या फिर वो countries जो खुद को speeded consider करते थे कहते थे के हम बहुत पड़े लिखे हैं well mannered हैं हमारी habits बहुत अच्छी हैं हम civilized हैं वो जिनको uncivilized समझते थे जिनको uneducated वो कहते थे उन पर आकर उने ने control किया वहां पर आकर अपनी territories बनाए और वहां पर जितना भी ख़जाना था वहां से लेकर चले गए whites और अपने countries म हुआ था हम उस चीज को discuss करते हैं इसमें हमारे बहुत सारी important writers हैं जिसमें चिन्वा हैं सल्मान हैं जिसमें Markis हैं यह वो writers हैं जिन्होंने post-clonalism पर बात किया है जिन्होंने klonalism को discuss किया है उसके क्या impacts थे उन सब चीज़ों को इन्होंने डिसकस किया है इन्होंने identity जो crisis होत इन्होंने un complexities को भी discuss किया है थर्ड पर आता है magical realism तो होता है जो reality based हम लोग कोई भी literature पढ़ते हैं अभी जो magical realism है यह एक नया style यह उन्होंने इंट्रडूस करवाया है जो के Latin American authors ने करवाया था जैसे के Marcus उसमें बहुत जादा famous हैं अब इसमें होता बला क्या है एक realistic story होती ह उसके अंदर कुछ magical चीज़ें डाली होती हैं कुछ fantasy के elements भी होते हैं हम story पढ़के confused हो जाते हैं कि यह story real life story है यहाँ पर एक fantasy story थी मतलब कि इन दोनों के दरम्यान हम differentiate नहीं कर पाते कि actually में यह story है क्या तो जो उनके दरम्यान line थी ना reality और imagination की वो जो खतम हो जाती है यह ज ना ही वो fantasy based होता है इन दोनों का एक combination होता है इसको जो है वो magical realism literature के अंदर कहते हैं 20th century में यह भी हो रहा था उस time पे उसके बाद जो है वो existentialism and absurdism यह जो है ना बहुत ही important था क्योंकि 20th century में world wars भी हुई world war first हुई world war second हुई यह पर बहुत सारी wars हुई हर country की अलादा अलादा अपनी wars चल रही थी हम cold war देखते हैं हम Spanish civil war देखते हैं हम जो के बहुत सारी ऐसी wars है जिसने लोगों की जो identity है उसको affect किया साथ ही साथ लोगों के अंदर जो एक life का meaning था उसको खतम कर दिया था इन सब चीजों ने जैसे जैसे technology evolve हो रही है relationships एक दूसरे से बहुत ज़्यादा दूर हो गए हैं लोगों के अंदर humanity जो है वो खतम होती जा रही है इस वज़ा से लोगों के अंदर जो खुद का personality को लेकर एक question है ना कब मैं हो कोन मेरी life का meaning क्या है मेरा purpose क्या है यह चीज़ बहुत ज़दा हो रही थी उस time पे तो इनको भी नोट discuss किया हमारी English literature के writers ने जिसमें Albert Camus है सार्टर है इन्होंने existentialist और absurdist theme को challenge किया life का meaning है उसको explore करने की इन्होंने कोशिश की एक individual की freedom है इन्होंने उस topic को discuss किया और जो human existence की absurd है ना के मेरी life का purpose क्या है aim क्या है मैं इस दुनिया म identity को हम कभी कभी question करना start कर देते हैं हमें हर जीस meaningless लगती है कि मेरा तो कोई purpose ही नहीं है या फिर मैं जो काम कर रहा हूं इसके कोई फाइदा ही नहीं है fifth point हमारा जो 20th century में है वो है post modernism ये late 20th century का time period है इसमें author डॉन डेलिलो है और सल्मान रोशदी है इन्होंने जो है वो narrative structures को जह है ना उस पर experiment किया मतलब कि इंटर textuality की इन्होंने बात किया कि जो text आपर स्वे मिल जाते हैं उनका क्या result निकलता है उसको इन्होंने discuss किया उसके बाद self reflexivity पर इन्होंने बात कि कि जो self artificiality होती है किसी भी person की किसी भी human being की कि वो कितना artificial है अंदर से उसका inner कितना ज storytelling conventions थी ना इन्होंने उसको भी challenge किया और क्यूंकि modernism होता ही वो है जो कि traditional चीज़ों को challenge करें जो हमारी जो traditional ways थी, values थी या पि जो writing style था, literature था उन सब चीज़ों को यह challenge करते हैं जो modernism के writers थे उसके बाद आता है हमारी 21st century जिसके अंदर global and transnational literature जह है वो आता है अब जब world एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यदा connected हो चुकी थी, मतलब कि जैसे अब हमारी technology है, कितनी ज़्यदा वो fast है एक minute में हम अपने internet के through जो एक news होती है, वो कहीं भी पहुँचा सकते हैं, इंडिया, पाकिस्तान, England, कहीं भी हम लोग देख सकते हैं वो बैठके तो means कि हमारी जो पूरी world है, वो एक global village बन चुकी है, इसकी वज़ा से बहुत सारे जो writers से उन्होंने उन चीज़ों को discuss किया, जो हमारे border के across भी हो रही थी जैसे अगर पाकिसान एन इंडिया के जो common issues हैं, अगर एक writer वो लिख रहा है तो उसको पता है कि जो मेरे border के उस साइट पर लोग हैं, उसके भी कुछ ऐसे ही issues हैं means कि ऐसी writing जो हमारे border के across जाए, हम लोग हमारी जो national boundaries हैं उन से across जाए, हमें पता हो कि हमारा neighbor country उनकी क्या problems हैं इसमें नगोजी, हरू की ये कुछ important writers हैं जो कि global and transnational literature पे काम करें थी 21st century में second 21st century में जो literature developed हो रहा था, वो dystopian था and speculative fiction था dystopian वो होता है, जो कि एक imaginary किसी भी चीज़ को हम लोग ले रहें, एक imaginary society हम लोग अपने mind में imagine कर लें जो कि बहुत बुरी society हो, जिसके अंदर बहुत सादा जुलम हुआ हो, unfair society हो, लेकिन वो एक imagination में हो हमारी कि maybe future में ऐसी desktopian जो society है, वो बन जाए कहीं ना कहीं, इस literature को discuss किया जा रहा था, उसके बास speculative जो literature है उसको भी discuss किया जा जा रहा था, जो कि supposed होता था और unsafe होता था, risky type की जो कुछ literature होता था उसको, इनके जो उसमें reality नहीं होती थी, surety नहीं होती है, हम ये भी कह सकते हैं इस work था, इन्होंने desktopian जो futures है, उसकी prediction की, उसको explore किया, कि maybe society जो है, वो उस तरफ चली जाए, unfair जो चीजे होती है, किसी भी society में वो होना लग जाए, और एक desktopian जो society है, वो करियेट हो जाए, और साथी साथ speculative जो scenarios है, जिसमें, जो कि supposed करके कोई भी storytelling कर दी जाए, या फिर बहु जो societal issues थे न, वो इसके अंदर desktopian और speculative जो fiction था, writers काम कर रहे थे, identity and representation, इसके अंदर जो है, वो diverse voices पे focus किया जाता है, जैसे के हमारे common issues क्या है, race, gender and cultural identity, ये तीनों हमारे personal चीजे होती है, हमारी cultural identity क्या है, और इसका impact क्या होता है, हमारी personality पे, हमारा gender, male, female, उसके क्या, जो roles ह हमारी society में उसके बाद raise, ये कुछ important है, और इसमें writers जो है, वो नगुजी है, smith है, और dies, ये कुछ important writers, जाद है technology and cyberpunk, जैसे जैसे हमारी technology जो है न, उसका rise हुआ है, जैसे जैसे वो उपर गई है, जैसे के internet services बहुत fast हो गई है, आई दिन कोई न, कोई हमारी जो new app है, वो launch हो रही होती है, और उसके through जो है, वो लोग एक दूसरे से connected हो रहे होते हैं, उसका क्या impact होता है, technology किस तरह से हमें harmful है हमारी लिए, इस चीज़ को भी हमारी writers ने बहुत ज़दा discuss किया है, जिसमें Willian Gibson है, स्टिफेंसन है, इन्होंने digital age का जो impact है, उसको explore किया है, artificial intelligence, जैसे कि आजकल बहुत ज़दा common है, बहुत ज़दा use में है, उसका क्या impact है, और cyberpunk, cyberpunk क्या होता है, यह एक sub genre है, science fiction का, यहां फिर हम लोग एक lawless sub culture के अंदर, यह cyberpunk होता है, जिसके अंदर, जो computer technology होती है, वो dominated होती है, और जो cyberpunk होता है, वो dominated नहीं होता, वो जो है, वो weak होता है means कि ज़्यादा जो domination है, वो technology की है, और cyberpunk, जो के एक science की ही type है, जो के science के fiction की ही, इतना dominated नहीं होता, technology, अब मैंने कहीं पढ़ा था कि जो, अगर human being को कोई चीज़ replace कर सकती है न, वो सिर्फ technology है, अब हम live देखते हैं, हम लोग freelancing का, यहां पर example ले लेते हैं, हम लोग freelancing के पहले जो है, वो ऐसे लोगों को ढूंटते थे, जो creative थे, जो content writing जानते हो, but within, जैसे से time उज़रता जा रहा है, अब हम लोग, जो है, वो artificial intelligence पे रिलाए करना start हो गए, artificial intelligence जो है, वो ऐसा material हमें लिखके देता है, ऐसा content लिखके देता है, जो के replace कर सकता है, और यह जो चीज है ना, इसका harm जो है, वो हमारी society को किस तरह से हो रहा है, यह सिरफ और सिरफ writers discuss करते हैं, क्योंटी first century के अंदर environmental जो concerns है, उन पे भी बात हो रही थी, कि जो environmental issues है, इसकी awareness होना बहुत ज़्यदा importance है, जिसमें अमेतम कोश और बार्बरा, इनके जो works हैं, यह जो authors हैं, यह इन themes पे काम करें थे, जो ecological themes होते थे, जो environmental हमारे issues हैं, हमारे environmental issues कितने ज़्यदा हैं, weather changes कितना ज़्यदा हो गया है, यह जो industrial revolution हुआ था, जो industries का सारा का सारा जो यह dirt होता है, यह कहां जाता है, यह जब हमारी जो air है, उसको pollute करता है, तो उस وجہ से हमारे जो, हमारे oxygen के problems होते है हमें जो है, वो सांस लेने में कितनी difficulty होती है, यह जो issues हैं, इनको भी हमारे writers जो हैं, वो discuss कर रहे हैं, 21st century में, उसके बाद auto fiction है, auto fiction एक ऐसी fiction होती है, जिसके अंदर जो है ना, वो line blur हो जाती है, जो fiction और autobiography के दर्मियान होती है, autobiography जिसके अंदर writer जो है, वो अपनी life की प एक सब हो जाते हैं, तो उसको auto fiction कहा जाता है, इसके अंदर, जो mostly हमारे important writers में, सस्क और और यह जाते हैं, इन्होंने जो है, वो auto fiction पे कांदे हैं, यह जो trends हमने डिसकस की हैं, यह actually में हमें 20th and 21st century के अंदर, जो fiction में changes आ रहे थे, वो बताते हैं, और writers किस तना से इन changes के सा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजेगा, thanks for watching my channel